राजस्थान में जो मौसम परिवर्तन हुआ है, उसके कारण कई जिलों के अंदर बरसात, भारी बरसात के कारण किसानों की जो खड़ी फसल थी या जो कटाई की हुई फसल थी जो खेत में पड़ी थी, दोनों का भारी नुकसान हुआ है। जिन जिन जिलों के बारे में जानकारी प्राप्त हुई है, हमने तुरंत उनकी गिरदावरी के निर्देश दिए हैं और बीमा कंपनियों को भी कहा है कि वो तुरंत प्रभाव से नुकसान का आकलन करवाएँ ताकि किसानों को राहत दी जा सके। मुख्यमंत्री महोदय ने भी रात को अपील की और चिंता व्यक्त की है कि राजस्थान में जो फसल, पकी हुई फसल थी, जिसको किसान पिछले पाँच छः महीने से लगातार देख रहा था और वो पकी हुई फसल जब परिवर्तन, मौसम परिवर्तन के कारण खराब हो गई तो उसके लिए किसान भी चिंतित है और सरकार भी चिंतित है। मुख्यमंत्री जी ने भी चिंता व्यक्त करते हुए सभी जिला कलेक्टर्स को निर्देश दिए हैं कि वो नुकसान का तुरंत आकलन करवाएँ, बीमा कंपनियों को निर्देश करे, राजस्व विभाग को निर्देश किया है कि वो तुरंत नुकसान का आकलन करवा के किसानों को जो भी नियमों के दायरे में मुआवजे की राशि दी जा सके वो तुरंत प्रभाव से दी जाए। क्योंकि ये जो बरसात का मौसम है, मौसम विभाग भी इसके बारे में इतना अनुमान नहीं लगा पाया था पहले कि इतना भारी नुकसान फसलों को होगा। अब मौसम विभाग का ये कहना है कि ये जो मौसम बना है, चक्रवात जो बना है, ये दस तारीख तक रहेगा। तो हमारे को इस बात की चिंता है कि जो किसान है, जो जुताई भी कर रहा था सरसों और चनों की, उसमें भी थोड़ा फ़र्क पड़ा है और आने वाले समय में हमारी जोत बढ़ेगी, पर जो नुकसान किसानों का हुआ है, जो मायूसी किसानों के चेहरे पर आई है, उसका आकलन करा के हम तुरंत राहत देने का काम सरकार करेगी।